सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, परमपिता परमात्मा की बड़ी रहमत होती है, तब जाकर के जीव को सत्संग मिलता है। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं, जब गोविंद की कृपा हुए तब जीव को सत्संग मिलता है, क्योंकि सत्संग के बिना इस जीव का उद्धार नहीं हो सकता है। स्वामी नित्यानंद दयाल अपनी वाणी में स्पष्ट कहते हैं, नितानंद सत्संग बिन मिलन हर दरबार, मथुरा काशी द्वारिका सोबर फिरो कदार। के सत्संग के बिना परमात्मा का दरबार नहीं मिल सकता, ऐसा गुरुदेव स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं। एक बार तो क्या हजारों बार मथुरा जाएं, द्वारिका जाएं, काशी जाएं, लोग सोचते हैं पुण्य मिलेगा, उद्धार मिलेगा, उद्धार हो जाएगा, लेकिन संत संगत के बिना इस जीव का कल्याण नहीं हो सकता, जीव का उद्धार नहीं हो सकता, क्योंकि सत्संग ही भवसागर से पार होने की नौका है। सुंदरदास महाराज अपनी वाणी में कहते हैं, जग में बड़ो है सत्संग भाई, सत्संग समान कछु वस्तु नहीं। इस जग में सत्संग बड़ा है और सत्संग के समान कोई दूसरी वस्तु इस जग में नहीं है, क्योंकि अनंत आत्माओं अनंत जन्मों से हमारी आत्मा भटक रही थी, कभी किसी योनि में, कभी किसी योनि में। परमपिता परमात्मा ने रहमत करके, दया करके मानव चोला बख्शा, मनुष्य जीवन दिया, हीरा सा जन्म को दिया। रामायण में यहाँ तक लिखा है, बड़े भाग मानस तन पावा, देव दुर्लभ सब ग्रंथन गावा। रामायण यहाँ तक कहती है कि जिनको मनुष्य शरीर मिला है वे बड़े भागशाली हैं, देवताओं को भी दुर्लभ है, लेकिन हमें मिला है। फिर संतों ने कहा है, मिला है तन रतन, लेकिन कदर जानी नहीं। मनुष्य शरीर मिला, लेकिन मनुष्य शरीर की कदर हमने नहीं जानी।
क्योंकि आए थे कुछ नफे को, खो दिया मुक्ता माल, किया न सौदा सत्य का सुमर गोपाल। गोपाल हमारी आत्मा ये मानव जीवन को पाके मालिक के नाम की भजन बंदगी सिमरन सेवा करने के लिए आई थी, लेकिन व्यक्तियों के पास फुर्सत ही नहीं है। क्यों? माया का जाल बिछा हुआ है, माया बैठी बीच में करे हजारों दाव, फिर दूसरा व्यक्ति प्रयास नहीं करता, कोशिश नहीं करता है। आडंबर और पाखंडों में तो कर सकता है, लेकिन सत्संग के लिए प्रयत्न नहीं कर सकता, क्योंकि मन को क्या अच्छा लगता है, मीठे लागे मस्करे फीके लगे फकीर, हंसी मजाक मस्करे अच्छे लगते हैं, फकीर फीके लगते हैं। सत्संग महाराज इकतारा घड़वा पीटने का नाम सत्संग नहीं, नाचने कूदने का नाम सत्संग नहीं। जहाँ बैठ के परमात्मा की याद आए, जहाँ बैठ के हृदय में सच्चा प्रेम भाव पैदा हो, जहाँ बैठ के मन निर्मल हो, जहाँ बैठ कर के हमारी गंदगी दूर होती है भीतर की, सत्संग में संत की शरण में आना होता है। लेकिन दुई रही दरमियान भीतर दुई रहेगी तो हम संत को नहीं जान पाएंगे। फिर कबीर साहब ने कहना पड़ा, कबीर साहब ने कहा कि हमने वाणी इतनी कथी जितना बालू रेत, इस चौरासी जीव के एक नाई हेत। हमने इतनी वाणी कही है जितना बालू रेत के कण होते हैं, लेकिन इस चौरासी जीव के एक भी हाथ नहीं आई। इस जीव के एक भी वाणी ने काम नहीं किया। क्यों नहीं किया? अमल नहीं किया। बातें करी हैं बड़ी बड़ी, लेकिन अमल नहीं किया। कबीर साहब कहें अवधू अमल करे सो पावे। जिन्होंने अमल किया है, जिन्होंने जीवन में धारण किया है, तो वो सत्संग, वो वाणी, वो जीवों का कल्याण हो सकता, वो काल के जाल से बच सकते हैं। नहीं तो फिर कहते हैं स्वामी नित्यानंद दयाल, काल मरोड़े देवता पैगंबर और पीर, नितानंद कोई थिर नहीं जिन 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 धरा शरीर। काल देवी देवता पीर पैगंबर को खा जाता है, क्योंकि काल बड़ा बलवान है। और तो और स्वामी नित्यानंद दयाल तो यहाँ तक कहते हैं, ब्रह्मा इंद्र मुनिंद्र को जन्म और मृत्यु में फेरे, करे कीट को देव जाए सुरलोकी हेरे। ब्रह्मा इंद्र मुनिंद्र भी जन्म मृत्यु में पड़ जाते हैं, आम आदमी की बात ही क्या करोगे।
लेकिन काल के जाल से कौन बचता है? संत का ला-, लाडला। क्योंकि इस धरा पे कौन है? संत साहिब के लाडले और संत साहिब के पूत। जैना होते संत जगत में साहिब जाता ऊत। फिर कबीर साहब कहते हैं संत साहिब के लाडले, क्योंकि संत दूरधाम से आते हैं और जिन्होंने संत की संगत की उन जीवों का उद्धार हुआ, उन जीवों का कल्याण भी हुआ। फिर उदाहरण देते हैं सत्संग का अंग में गुरुदेव, तिरे बधिक गणिका तिरी, तिरी भीलनी नार, नितानंद सत्संग की महिमा अगम अपार। बधिक सजन कसाई पार हो गया, गणिका पार हो गई। फिर गुरुदेव कहते हैं सत्संगत जुग जुग तिरे पापी अदम अनंत, सदा सदा जुगों जुगों सत्संग से लोग मुक्त हुए, पापी भी अधम भी अनंत पार हुए। बड़े बड़े बूढ़े घने मिले ना हर के संत, और जो बड़े बड़े बने हैं ना वो डूब गए, उन्हें हर मिले ना संत मिले। दुर्लभ दर्शन साध का संत के दर्शन ना हुए। और बड़े बड़े राजा महाराजा डूब गए, बड़े बड़े तपस्वी डूब गए, बड़े बड़े योगी रास्ता भटक गए, लेकिन पार कौन हो गया? जिनके हृदय में प्रेम हो गया, मालिक को समर्पण कर दिया, सौंप दिया। गणिका तिरगी और अजामेल भी तिर गए। महाराज जी वाणी में कहते हैं अजामेल और कुबरी तिरा लो दिया सैन, धन्ना जाट रैदास से साध संग सुख चैन। नामदेव छिप्पी तिरा घाटम मीणा वंश, साध संग से तिर गए नितानंद पशुहंस। शेष महेश रटना रटे तिरगी बहुला गाय, नितानंद सत्संग मिल रहो राम लोलाए। बहुला गाय भी सत्संग के प्रभाव से पार होगी। बहुला गाय, हम कभी जाते हैं वृंदावन, आप गोवर्धन जाएंगे तो राधा कुंड की तरफ जब छटीकरा से जाते हैं, वृंदावन से जाते हैं, तो रास्ते में एक जगह आती है, तो वह एक बोर्ड लगा हुआ है रोड के ऊपर, बहुला गाय मंदिर, बहुला मंदिर। तो मैं भी उस रास्ते से जा रहा था और फिर बहुला का गुरुदेव ने जिक्र भी किया है, तिरगी बहुला गाय। तो मैंने सोचा जाना चाहिए, गुरुदेव ने खुद जिक्र किया है। तो मैं वहाँ गया तो एक बड़ा सरोवर है और बहुला गाय का मंदिर भी है। मैंने पूछा कि इतिहास क्या है बहुला गाय का? मैंने महाराज जी जैसे हमने सुना है बहुला गाय दूध पिलाने के लिए जो जंगल में संत होते थे, अपना दूध पिलाने के लिए जंगल में चली जाया करती थी। और जहाँ संत का सत्संग होता था वहां जाकर के बैठ जाती थी। दूध का समय था, दूध पिलाती और सत्संग सुना करती थी। और एक समय क्या हुआ कि बहुला गाय दूध पिला के आ रही थी, रास्ते में शेर मिल गया। और बहुला गाय ने शेर से कहा, भाई आप मुझे मत खाएं, मेरा बच्चा भूखा है, मैं पहले उनको दूध पिलाया हूं, फिर मुझे खा लेना। शेर ने कहा, ऐसा थोड़ी होता है, आप तो चले जाएंगे। बहुला गाय ने कहा, नहीं, मैं वचन देती हूँ। पहले वचनों का महत्व था, आज तो रजिस्ट्रियों का भी महत्व नहीं रहा लोगों का। पहले वचन का महत्व था। सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, बहुला गाय वचन दे के चली गई, अपने बच्चे को दूध पिलाया। दूध पिलाने लगी तो बछड़ा समझ गया वो नहीं पी रहा, दूर दूर भाग रहा है। फिर गाय नजदीक जा रही, बछड़ा फिर दूर हो रहा है। और बछड़े ने पूछा, माँ क्या बात है, आज चेहरे पे उदासी है। जैसे हम किसी व्यक्ति को देखेंगे, बिन पूछे बिना बोले उसके आव भाव से अनुमान लगा लेते हैं, आज चेहरे पे कुछ उदासी है। साधारण सी बातें हम समझ जाते हैं, लेकिन वो तो बड़ी गहरी बात थी, उन्होंने समझ लिया। उन्होंने कहा, नहीं माँ बात क्या है, मैं दूध जब पीऊंगा जब आप बताएंगे। बहुला गाय ने कहा, आज आखिरी बार दूध पिलाना है आपको, और मैं शेर को वचन दे के आई हूं, बस शेर मुझे खा जाएगा। बहुल बछड़े ने कहा, नहीं माँ, मैं जाऊंगा आपकी जगह। और ऐसे दोनों चले गए। बछड़ा कह रहा है मुझे खाइए, शेर कह रहा है मुझे खाना, गाय कह रही है मुझे खाना, बछड़ा कह रहा है मुझे खाना। ऐसा वचन का पक्का देख के वो शेर नहीं था, धर्मराज था, प्रकट हो गया। कहने लगा, मैं खाने के लिए नहीं आया हूं, मैं परीक्षा के लिए आया हूं कि आपका संतों के प्रति इतना आत्मिक लगाव है, इतना गहरा भाव और चाव है संतों के प्रति, आपका उद्धार होना निश्चित है।
तो इतना ज्यादा लगाव बहुला गाय का था। तो महाराज जी ने खुद अपने वचनों में कहना, शेष महेश रटना रटे तिर गई बहुला गाय, नितानंद सत्संग मिल रहो राम लो लाए। सत्संग मिलके राम की लो लगाई, सत्संग का भाव पैदा हुआ, चाव पैदा हुआ, आत्मिक प्रेम हुआ। स्वामी नित्यानंद दयाल तो यहाँ तक कहते हैं, सतगुरु कहे पुकार के सदा करो सत्संग, भाई सदा सत्संग करो, पुकार के कहते हैं। और संतों ने जोर दे के भी कहा है, तुलसी साहब ने, गुरु नानक ने, सदगुरु कबीर साहब ने, दादू दयाल महाराज ने बड़ा जोर दे के कहा है, भाई जग में बड़ो है सत्संग भाई, सत्संग समान कछु वस्तु नहीं। इस संसार में सबसे बड़ा सत्संग है, पर सत्संग काम कैसे करेगा? लोग तो बहुत बैठते हैं सत्संग में। सत्संग जब काम करेगा जब हमारा चाव ज्यादा होगा। उम्मीद गहरी लाग रही, जब उम्मीद एक प्यास भीतर होगी, सच्ची प्यास, गहरी प्यास, ईमानदारी ते जब दर्शन करने का चाव होगा तो निज रूप के दर्शन होते हैं सतगुरु के। और चाव नहीं है तो इन आंखों से क्या देखोगे? सारी उम्र साथ में रहा अर्जुन और श्री कृष्ण, लेकिन विराट रूप जब देखा, जब श्री कृष्ण ने दृष्टि दी, नहीं तो अर्जुन के समझ में नहीं आ रहा था कि भगवान श्री कृष्ण है। दृष्टि दी तो समझ में आया कि ये रूप कुछ और है। ऐसे ही सदगुरु जब दृष्टि देता है तो सारे बंधनों को काट देता है। महाराज जी का जब ज्ञान जांगड़ा हम पढ़ेंगे तो ज्ञान जांगड़ा में जिक्र करते हैं, जैसे ही जीव भक्ति की तरफ कदम को रखता है तो कर्म की सेना सज के खड़ी हो जाती है, बाट और घाट ने घेर लेती है। जैसे ही व्यक्ति भक्ति की तरफ चलता है तो हमारी कर्म की सेना रोकने की कोशिश करे है, कभी पुत्र का, कभी पुत्री का, कभी परिवार का, और कभी शरीर के रोग आके, कभी धन की, कभी दौलत आकर के घेर ले, ताकि वो जीव माया के दायरे को क्रॉस ना करे और सत्संग में ना जा पाए, घेर लेती है। लेकिन फिर भी प्रयास करता है। तो इसमें आगे जांगड़ा, ज्ञान जांगड़ा में गुरुदेव कहते हैं, काम की सेना, क्रोध की सेना, लोभ की सेना ये आती है, और फिर भी गुरु का लाल डिगता नहीं, अडिग विश्वास रहता है, प्रेम रहता है, चाव रहता है, लगाव रहता है, दुख सुख में भी एक प्रेम बना रहता है और प्रार्थना करता है, दुख में भी याद करता है, दुख में सुख में दुख में भी परमात्मा को जब याद करता रहता है, प्रभु मुझे याद दया करो, सुख में भी जब याद करता है, भूलता नहीं, भटकता नहीं, तो फिर क्या होता है? फिर गुरुदेव कहते हैं प्रथम गुरु दूरबीन दिन्नी। क्या किया गुरु ने? प्रथम गुरु दूरबीन दिन्नी। दूरबीन मतलब दृष्टि दे दी गुरु ने, और दृष्टि दी तो पल में लख लिया जो खेल होना था, सारी बात को समझ गया। और जब हमने सारी बात को समझा तो फिर हमने कंट्रोल भी कर लिया हर चीज के ऊपर, और ये जीव फिर काल का जाल तक मुक्त हो गया। और फिर इस जीव को देवी देवता पीर पैगंबर खड़े होकर के प्रणाम करते हैं। धर्म उस शब्द को सुन के धर्मराज के मुख में पड़ गई धूर, धर्मराज कर जोर खड़ा, धर्मराज भी हाथ जोड़ के खड़ा हो जाता है। जब सदगुरु का शब्द जब भीतर गूंजता है तो काम क्रोध लोभ मोह भाग जाते हैं। जैसे सिंह के धारने से भेड़ बकरी भाग जाती जंगल से, जब सिंह धारता है तो भेड़ बकरी उस एरिया से भाग जाती है। ऐसे ही जब नाद भीतर बजता है, नाद बज भी रहा है, हम सुनते नहीं। नितानंद तन में बजे बिना बजाया नाद। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं कि इस तन में नाद बज रहा है। जब हम नाद को सुनते हैं तो नाद के सुनते ही काम क्रोध लोभ मोह साइलेंट समाप्त हो जाते, खत्म हो जाते हैं, भाग जाते हैं। ताबन पशु न ठहरे जहां सिंह करे गुजार। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं जहां सिंह धाड़ता है वहां पशु नहीं ठहरता है। जहां नाद सुनते हैं वहां काम क्रोध लोभ मोह नहीं ठहरते हैं, भाग जाते हैं। ऐसे ही सत्संग इस जीव को कीट से भृंग कर देता है। भृंग आपने देखा होगा, दीवार के जो मिट्टी लगाता है भृंग, और वो क्या करता है, एक कीट को उठा करके उस मिट्टी में बंद कर देते हैं। और जब वो कीट को उस मिट्टी में बंद करता है और तो फिर वो भृंग उस मिट्टी के चारों तरफ नाद की आवाज देता है, भी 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 भी। और इस भी भी की जब आवाज करता है तो उस नाद को जो सुनता है, कीट जो उसे जुड़ जाता है, वो कीट से भृंग बन जाता है। और जो नहीं सुनता वो अध प्रोसीजर कीट उस मिट्टी के अंदर ही कीट रह जाता है, वो भृंग नहीं बन पाता। ऐसे ही हम काग वृत्ति जो हमारी है, काग वृत्ति छूटे नहीं तो हंसा कैसे होई। हम काग वृत्ति छल है, कपट है, बेईमानी है, धोखा है, एक दूसरे को दबाना है, और तो और सत्संग के लिए भी एक दूसरे को रोकने की प्रयास करते हैं, क्यों सियाने बन जाते हैं। तो ये काल के ग्रास हैं, ये काल के जीव होते हैं। क्योंकि जो कोई कोई व्यक्ति सत्संग में जाने प्रयास करता भी है तो वो काल के ग्रास, काल के जीव आके खड़े, अरे तू भी सत्संग में जावेगा बाजी कमा। बल्कि रागिनी कंपटीशन हो रहा हो तो कह रहे चलेगा नहीं भाई, वहां कहेगा चलो भाई अपने गांव में कौन आया है, बड़ा अच्छा गाने वाला है, और सत्संग में, अच्छा आप भी सत्संग में जाते हो। तो ये है माया का रंग जो जीव को भ्रमित भी करता है और जीव को धीरे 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 करके एक ऐसी जगह पे काल के ग्रास बना देता है। जैसे मकड़ी निकार तार संग जैसे खिले, जैसे मकड़ी तार बुनती है जाला, और फिर वो मकड़ी उसी जाल में फंस के मर जाती है। ऐसे ही ये जीव, हालांकि देव देखो कितना उत्तम बताया रामायण में कि बड़े भाग मानुष तन पावा। रामायण ने कहा है कि बड़े भाग हैं जिसने मनुष्य से शरीर मिला, देवताओं को दुर्लभ है। इतनी ऊंची दौलत लेके वो जीव आया है और फिर यहाँ क्या करता है? बड़े खोटे कर्म करता है, छल भी करता है, बेईमानी भी करता है, छोटी छोटी बातों के ऊपर विवाद भी करता है, मान और अहंकार के कारण फिर संत जगान खातर आते हैं। भाई अहंकार कर मिले गर्द में पड़े भूमि पे पिंडा, बड़े बड़े राजा महाराजा भी खत्म हो गए। एक लख पुत सवा लख नाती, तारावण घर दिया ना बाती। फिर संत जगह में उदाहरण देके, भाई जिसके एक लाख पूत थे और सवा लाख जिसके नाती थे, उन घरों में दिया बाती भी नहीं मिला। लंका सा कोट समंदर सी खाई, ता रावण की खबर ना पाई। उदाहरण दिया है संतों ने जीव को समझाने के लिए। इसलिए तो कबीर साहब कहे हमने वाणी इतनी कथी जितना वालू रेत, इस चौरासी जीव का एक नाई हेत, क्योंकि इस जीव ने सुना को नहीं, सुना भी पर अनसुना कर दिया। क्यों? अमल में नहीं लाया, विचार में नहीं लाया, ध्यान में नहीं लाया, अपनी स्मृति में धारण नहीं किया, अपने जीवन में धारण नहीं किया, तो फिर कैसे बात बनेगी? रोटी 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 करते रहे, भूख मिट जाएगी, मिट जाएगी। राम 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 करते रहे, मुक्त हो जाएगा। बिल भीतर राम है ही नहीं, ऊपर से राम से क्या होगा? नितानंद मिश्री कह मुख ना मीठा होए, बिना प्रीत हर हर कह पार न पूछा कोई। पावक कह जड़े नहीं जब लग लगन अंग, राम का तो क्या हुआ भीतर लग्या ना रंग। भीतर रंग ही नहीं है, भीतर विचार ही नहीं है, भीतर में ख्याल ही नहीं है, ऊपर से राम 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 राम। फिर संतों ने शब्दों की चोट करी कि भाई ऊपर के लिए वास्ते बात नहीं बनेगी। इसलिए फिर क्या कहा, चाहे बाणा हजार बार बदलो और बदले बाण तो बेड़ा पार। फिर लोग सियाने बन जाते हैं, कहते ना जी बस बुढ़ापा में राम राम जपना है। महाराज जी ने कहा बुढ़ापा की जान से आवेगा कि नहीं आवेगा? और फिर बुढ़ापा में राम ना रटे हो ही नहीं सकता।
एक दुकानदार साहूकार व्यक्ति था, शरीर पूरा करने लगा, मतलब वृद्ध हो गया, अंत टाइम आ गया, और कदे सत्संग सुना नहीं, सत्संग में गया नहीं, सारा उम्र दुकान का पाछे बाजता रहे। तो क्या हुआ, जब अंत समय आया और बच्चों ने देखा कि शरीर पूरा करने वाला है, सारे बच्चे परिवार आ गए, तो फिर लेटा लेटा कहता है, फलाना बेटा, बड़ा बेटा कहाँ है? बोले पिताजी मैं बैठा पास में। ठीक है, तो छोटा बेटा कहाँ है? वो कहने लगा पिताजी मैं भी आपके पास बैठा हूँ। अच्छा तो पोता कहाँ है? वो दादाजी मैं भी आपके पास बैठा हूँ। बोले फिर दुकान में कौन है? बोला दादाजी दुकान तो बंद करके आ गए हैं। बोला अच्छा, तो ताला लगा दिया? बोला हाँ ताला लगा गए हैं। अच्छा ये बता, ताले के झटका मार के देखा था कि नहीं? प्राण निकलने वाले हैं, ताला के झटके याद क्यों सारी उम्र झटके ही मारे, तो राम थोड़ी याद आएगा। फिर संतों ने फिर कहा तो याद कैसे आएगा? और अभ्यास किया होता, संत की संगत की होती तो संत याद आवेंगे, और ना तो झटके ताले और गेट और दुकान याद आवेंगी। अभी थोड़े दिन की बात है, ये राजेंद्र नंबरदार है ढासा से, इनके ताऊ जी, दादा दादाजी, म-, बड़ा प्रेम था हमारे साथ। अंत समय में राजेंद्र से कहा, भाई महाराज जी ने बोला मैंने दर्शन करने हैं। दो तीन दिन लगातार कहता रहा महाराज जी को बुलाओ मैंने दर्शन करने। और मैं राजस्थान में गया हुआ था। राजेंद्र का फोन गया, भाई मैं राजस्थान में हूँ, मैं आ जाऊंगा। और हमने भी अनुभव हुआ कि जब तक मैं नहीं जाऊंगा ये शरीर नहीं छोड़ेगा। मैं तीन दिन के बाद रास-, आया कि तो उदास था, चेहरा खिल गया, बैठा है, मालिक के नाम की चर्चा की है। हम बैठे और फिर हम चले गए, और कुछ टाइम के बाद उसी वक्त शरीर छोड़ दिया। नब्बे साल की कितनी उम्र थी? नब्बे साल की उम्र में बच्चे परिवार कोई नहीं पूछे है, परिवार की कोई कुछ नहीं पूछे, केवल राम नाम की प्रीत, गुरुदेव से प्रीत, क्योंकि पूरी उम्र सत्संग किया था हृदय से, ऊपर के गीत नहीं गाए थे, ऊपर के तमाशे नहीं किए थे। तो इसलिए सदगुरु की प्यारी सत्संग जी, संत दर्शन के लिए सा बड़े बड़े तपस्वी भी लाइन में खड़े रहते हैं।
और ब्रह्मा विष्णु महेश लोग करें साध की सेव, सुरनर मुनि जय जय करें ये देवन के देव। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश भी संत की सेवा करते हैं, आदर करते हैं, सम्मान करते हैं। और यहाँ तक कहते हैं स्वामी नित्यानंद दयाल तो कि जितने भी तीर्थ हैं दुनिया में, जितने भी तीर्थ हैं, संत को प्रणाम करते हैं। हिंगला ज्वालामुखी वैजनाथ केदार, शीश निवावे साध को देखें अदर आधार। हिंगला ज्वालामुखी वैजनाथ केदार, सारे तीर्थ नितानंद तीर्थ सब है, जितने भी तीर्थ हैं सारे तीर्थ संत को प्रणाम करते हैं। क्यों? सबसे बड़े संत दूसरा नाम है और तीजे दस अवतार तिने प्रणाम है। पलटू साहब कहते हैं संत सिर का ताज है, क्योंकि संत के बिना इस जीव का कल्याण धरती पे कोई नहीं कर सकता। इसलिए गुरु को, संत को बड़ी प्राथमिकता दी। कबीर साहब ने क्या कहा है? गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, बलिहारी गुरु आपने जिन गोविंद दियो मिलाए। फिर स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं गोविंद को प्राथमिकता गुरु को इतनी बड़ी क्यों दी? तो गुरुदेव जवाब देते हैं गोविंद बांधा जीवड़ा गुरु छुटावण हार। गोविंद ने जीव को बांध दिया कर्म के बंधन में और गुरु ने बंधन काट दिया। इसलिए गुरु बड़े परमार्थी, इसलिए गुरु बड़े परमार्थी हैं। गुरु दया करके, गुरु समान और न कोई, और कोई भी जग में आदम उदाहरण, इस जीव का उद्धार करने वाला और कोई नहीं। इसलिए गुरु को बड़ा माना है, संत को बड़ा माना है। इसलिए कबीर साहब कहते हैं गुरु सखा, हमारा सखा कौन है? गुरु। गुरु सखा, संत सखा और सखा निज नाम। तो हमारा सखा निज नाम है, क्योंकि नाम की दौलत काल के जाल से बचाएगी। नितानंद हरि नाम बिन कबू मुक्त ना होए, तपी तीर्थी वेद पढ़ चले नाम बिन रोए। तीर्थों में जाके पुण्य मिलता, महाराज जी का नाम बिना रोते जावे जाए तो फिर जीत किसकी हुई? क्योंकि नाम की कमाई के बिना तो नितानंद हरि नाम बिन कभू मुक्त ना होए। स्वामी नित्यानंद दयाल का वचन है कि कभी मुक्त हो ही नहीं सकता। नितानंद हरि नाम बिन कबू मुक्त ना होए, तपी तीर्थी वेद पड़े चले नाम बिन रोए। इसलिए नाम बड़ा है, संत बड़े हैं, क्योंकि संत ही दुख को काट सकते हैं। गंगा जमुना सरस्वती, महाराज जी क्या कहते हैं? गंगा जमुना सरस्वती साध चरण के माही, नितानंद निश्चय यही बात दूसरी नहीं।
गंगा यमुना सरस्वती निषाद की चरणों में है। फिर दादू दयाल कहते हैं, दादू दयाल महाराज अपनी वाणी में कहते हैं, राम मिलन के कारण जय तू भयो उदास, साधु संगत खोज ले राम उनके पास। राम मिलने के कारण जय तू उदास हो गया ना, तू राम को चाहता है, जय राम को चाहता है और उदासी दिल में है तो उदास मत हो। फिर कहते क्यों, कैसे मिलेगा? साधु संगत खोज ले राम उनके पास। फिर स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं, जा रस को खोजत फिर है ऋषि मुनि सुरदेव, जिस रस को ऋषि मुनि सुर देवता खोजते फिरते हैं, सो रस है जे पाइए चरण कमल की सेव। वो तो सहज में मिल जाए, संत मिल जाए तो। इसलिए गरीबदास महाराज कहते हैं, साधु प्यारे राम के गरीब साधु माई बाप हैं, साधु भाई बंद, साध मिलावे राम से काटे यम के फंद। साधु प्यारे राम के राम साध के माई, नितानंद साधु बिना साहिब पावे नाई। के संत बिना परमात्मा नहीं मिलता है। स्वामी नित्यानंद दयाल स्पष्ट कहते हैं कि नितानंद साधु बिना साहिब पावे नाई। जहां राम ता संत जन, जहां संत ता राम, नितानंद दिल कुंज में दोनों का मुकाम। जहां राम ता संत और जहां संत ता राम, क्योंकि संत और राम को एक कर जानिए, संत और राम में भेद नहीं। पलटू साहब कहते संत और राम को एक कर जानिए, संत और राम में भेद नहीं, क्योंकि भेद नहीं है, वो एक ही है। लेकिन समस्या क्या है, कोई कोई जाने। डोंग और पाखंड को तो सब मानते हैं, और लेकिन सदगुरु को, संत को कोई कोई जाने। इसलिए गुरुदेव कहते हैं, सदगुरु के लायक नहीं बैठे लाख हजार, चेहरे होकर गिर रहो नितानंद दरबार। सदगुरु के लायक नहीं लाख हजार बैठते हैं, लेकिन जो उनका होके गिर जाता है वो तिर जाता है, वो पार हो जाता है। इसलिए सदगुरु के प्यारी सत्संग जी, अपने जीवन में मैंने ज्यादा कुछ नहीं कहना है। ये मेल मिलाप हमारा प्रारब्ध का है। कोई सोचता है कि आज, आज का नहीं है, किसी अनंत जन्मों का है। और स्वामी नित्यानंद दयाल से जुड़ना भी अनंत जन्मों से है। और ये ऐसे दयालु हैं, इनकी एक एक वाणी महामंत्र है।
स्वामी नित्यानंद दयाल अपनी वाणी में कहते, साध संग महिमा कहूँ श्री मुख श्री भगवंत के मालिक का मुंह तो कहने लग रहा हूँ। साध संग महिमा कहूँ श्री मुख श्री भगवंत, सत्संग बिन ना मिलूं जय जुग जाए अनंत। सत्संग बिन मेरा मिलना नहीं होगा, इसलिए सदा सत्संग किया करो। और रुचि रख, रुचि से, फॉर्मेलिटियों से नहीं, रुचि हो भीतर में, बड़ा गहरा चाव हो कि आज सत्संग होगा, आज गुरुदेव के दरबार में बैठने का मौका मिलेगा, सेवा का मौका मिलेगा, आपका जीवन सफल होगा, आपका जीवन सार्थक होगा। क्योंकि सत्संग कोई प्रेमी, कोई दीवाना ही सत्संग की महिमा को जान सकता है। और जब सत्संग में बैठते तो शांत होकर के, बंदा मुक जाएगा काम नहीं मुकेंगे। पंजाबी में कहावत है, बंदा मुक जाता है काम नहीं मुकते हैं, व्यक्ति खत्म हो जाएगा, तृष्णा और काम खत्म नहीं होंगे। क्योंकि नितानंद माया सुख से तृप्त है ना कोई, जो जो भोगे प्रीत से प्यास चौगुनी होए। माया के सुख से कोई नहीं तृप्त है, जो जो भोगेगा प्यास बढ़ती जाएगी। एक के दो, दो के चार, पैदल चलने वाला साइकिल की मांग, साइकिल के बाद मोटरसाइकिल, फिर कार, फिर हेलीकॉप्टर। मानधाता ने पहले अपना राज्य को बढ़ाया, फिर पृथ्वी पूरी पे कब्जा किया, फिर उन्होंने चलो अब इंद्रलोक पे कब्जा करेंगे। मानधाता है, उन्होंने चलो फिर अब इंद्रलोक पे कब्जा करेंगे। तृप्ति नहीं होती है इसी। और काल जाल से फिर जीव बचता नहीं है, काल जाल से वही बचता है जो नाम की कमाई करता है। जैसी चक्की आप देखते हैं, अब तो नहीं रही, वो पुरानी चक्की सब जानते हैं। चक्की पुराने जो एक वो डंडा पकड़ के घुमाते थे, भर भर मुट्ठी डाल के अनाज में एक हाथ से घुमावे, दूसरा हाथ से अनाज में डाले। लेकिन दो पाटन के बीच में साबत बचाना कोई, कोई नहीं बचता। काल के जाल तक कोई बचता नहीं है। इसलिए कबीर ने वाणी की है चाकी पे, मलुक कबीर कमाल साहब ने कहा है, चाकी चाकी सब कहे और कीला कहे न कोए। चाकी चाकी सब कहे कीला कहे न कोए, जो कीला के संग लगा बाल न बांका होए। जो कीला के पास लग गया, उस सुराग में पड़ने के बाद भी जो किला के पास लग गया वो दाना बच जाता ना तो सब पिस जाते हैं। इस धरा के ऊपर काल देवी देवता पीर पैगंबर को खा जाता है। महाराज काल बड़ा बलवान है, लेकिन कौन बचता है? जो संत संगत में लग जाता है। क्योंकि संत स्वामी नित्यानंद दयाल कहते, दुरत आए संत जन अनल पंख की बाट, नितानंद चल पूछ ले जिनके खुले कपाट। संत धुरधाम से आते हैं और संत की एक एक वाणी, हम जो दुखा ने रोते आनते हैं, जो पीड़ाओं ने रोते हैं, एक एक वाणी दुख ने काट देती है। यहाँ तो वाणी का पाठ था, मैं कई बार उदाहरण देता हूँ, जाट कॉलेज में प्रोफेसर है रोहित नारा, उसकी आंख का ये रहती है 85% खत्म हो गया, डॉक्टर ने जवाब दे दिया, दवाई डाल रहा था, केमिकल डाल दिया धोखे से, आंख खत्म हो गई। डॉक्टर ने कहा ले जाओ, ये नहीं हो सकता, पर्दा खत्म हो गया है। उन्होंने एक ही वाणी का जाप किया, नितानंद अब कह मिलो मिलके करो निहाल, मेटो वेदन अंग की जो तुम दीन दयाल। वाणी का पाठ किया, इस वाणी का लगातार 4 दिन में आंख ऐसे खुल गई जैसे कुछ हुआ ही नहीं। डॉक्टर हैरान, पीजीआई मेडिकल के डॉक्टर हैरान, क्या हो गया, ये कैसे हो गया, हैरान हुए डॉक्टर भी। सतगुरु की प्यारी साध संगत जी, कौन दुख है जो गुरुदेव नहीं काट सकते हैं। अमर मार मृतक करे, मृतक लेत जिवाए, हण होनी होनी करे, होनी देत मिटाए। लेकिन हमारे मन क्या करते हैं, पाखंडों को स्वीकार करते हैं। ढोंग जो दिखावा ड्रामा करता है, बाजीगर के तमाशे, संतों ने आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमें पता है हमारी जहाज में वही बैठेगा जो काल जाल से मुक्त होना चाहता है, जिसके प्रारब्ध की ऊंची कमाई होगी, जो भीतर से भी साफ होगा। नहीं तो सब नहीं बैठ सकते। नानक नाम जहाज है, चढ़े सो लंघे पार, जो श्रद्धा कर सेव की तो गुरु पार उतारणहार। अगर श्रद्धा है, विश्वास है, समर्पण है, तो गुरु बांह पकड़ के ले जाते हैं। और स्वामी नित्यानंद दयाल तो एक पलक में तीन लोक को तार दें, ऐसे सामर्थ्य नहीं है। खुद वाणी में कहा है अपने सदगुरु के लिए, एक पलक त्रिभुवन तारण मंगलती आनंदमयी, आप परम गुरु दया करी जब जन्म मरण की ताप गई। कि आप एक पलक में तीन लोक को तारणहार हो। और जब स्वामी गुमानी राम प्रकट हुए, जो स्वामी नित्यानंद प्रकट हुए, कलयुग ने भी हाथ जोड़ के विनती करी थी। बाबा बंदगी दास मुसलमान पीर था, मुसलमान पीर था, स्वामी नित्यानंद दयाल के पास आया, चमत्कार करने लगा। पीर की चमत्कार नहीं चला, तो हाथ जोड़ के कहने लगा, महाराज जी आप कौन हो, आप हिंदू हो या मुसलमान हो? तो स्वामी नित्यानंद दयाल ने कहा, नित्यानंद हिंदू नहीं मुसलमान भी नहीं, दिनाचार की सैल कर फिर अमरपुर जाई। ये बोलन हार क्या है भाई, हिंदू मुसलमान भी नहीं है, ये शरीर हो सकता है। फिर गुरु के चरणों में पड़ गया, बाद में शिष्य बन गया। स्वामी जी महाराज ने बंदगी दास नाम रखा है। तो बंदगी दास ने वाणी बोली है, पाकिस्तान में पंजाब, पाकिस्तान पंजाब में ककराला नाम की एक जगह है, वहां अपना आश्रम होता था बंदगी दास जी का। तो बंदगी दास ने वाणी बोली है, मंगलाचरण, गुरु बौद्ध गुदड़ी, अक्षर की उपमा, ये बाणियां बोले, ये सब महाराज ने अंग बोले हैं। तो इनमें एक जगह जिक्र किया, हाथ जोड़ कलयुग कहे धनवाग हमारा। स्वामी नित्यानंद दयाल के लिए कहते हैं, हाथ जोड़ कलयुग कहे हे सदगुरु मेरा धनभाग है, आप मेरे युग में प्रकट हुए। ऐसा कहते हैं, हाथ जोड़ कलयुग भी न्यू कहे मेरा धन भाग है, हे सदगुरु स्वामी गुमानी राम स्वामी नित्यानंद दयाल आप मेरे युग में आए। तो इतनी महिमा ऐसे संत की, पर जाने कौन? जाने कोई सूरा, कोई सूरवीर जानते हैं, कोई पाखंड नहीं, सहजता। आप अगर रोज विनती करने, कोई दुख है, कोई पीड़ा भी है, कोई, कोई भी पीड़ा है, कोई तांत्रिक है, कोई ओपरी है, क्या नहीं किन के लिए एक मिनट में पार है। अगर सिर्फ आप बान विनती करने लग जाएं, नितानंद को चरण में राखो दीन दयाल, मेट हमारे दुख को साहिब करो निहाल। एक वाणी गाने, सिर्फ एक वाणी का भी जाप करने लग जाए, मेट हमारे दुख को साहिब करो निहाल। जब आपका आत्मिक संबंध होगा, गहरा प्रेम होगा, तो बाप पकड़ के कह दें खड़ा हो बेटा, यहां नहीं बैठना है। बाह पकड़ के उठा लेते हैं कुसंग से। एक फौजी माजरे की घटना की बात है, एक फौजी जब कारगिल का युद्ध हो रहा था और जब युद्ध हो गोलियां चल रही थी, उनको आवाज आती है यहां से चले जाओ, इस जगह को छोड़ दो। तीन बार आवाज आई, उन्होंने तुरंत जगह को छोड़ा और फट तुरंत उसी वक्त वहां की मिसाल लग गई, वो बच गए, नहीं तो चारों को चार खत्म हो जाते थे। तो ऐसे सदगुरु हैं। खुडन गांव में जो महाराज जी के समर्पित परिवार था, उनके साथ कितनी बड़ी घटना घटी उन्नीस सौ पचानवे में, माथा में गोली लगी, गोली नीचे गिर गई, इतिहास गवाह है, पूछ सकते हैं, वहां खुडन दूर नहीं है जाकर के, और वो आदमी जिंदा है, और एक आदमी के बीच में नहीं, सैकड़ों आदमियों के बीच में, क्योंकि उन्होंने लोटा में नमक घेर दिया था, मैं गुरुदेव का हूं, हमारे परिवार ने ढाई सौ वर्ष पहले गुरुदेव को जमीन दी थी और इसको कोई और कब्जाएगा तो चलो हम मर जाएंगे, पर जमीन को छुटाएंगे। उन्होंने बदमाश को बुला लिया, आपस में गोली चलने लगी, तो किसी को नुकसान नहीं किया गुरुदेव ने, क्योंकि उनके तो सारे अपने बैर प्रीत उनके नहीं, ना बात विवाद है, उनके बैर प्रीत थोड़ी होती है। ये मारते को सोचने लाग जाए कि नहीं भाई महाराज जी तो प्रेम से सतवीरते बात करें, मारते करते ना, कोई सोचने लग जाए दरियापुर का, तो यह भूल होगी भारी। भाई मैं तो गुरुदेव के शरण में शुरू से आता हूं, जो गुरुदेव को जिसके दिल में आदर प्यार सम्मान है हमारे लिए, उसके प्रति प्यार सम्मान है, और जो दिल से है वो दिल से, जो फॉर्मेलिटी है फॉर्मेलिटी, हमने क्या करना है। इसलिए संतों ने कहा तुम जैसा करते हो हम तो वैसा ही आपको बांट के चले जाएंगे, मैंने और कुछ नहीं करना है, और जिसका जैसा भाग है वो उतना ले लेगा, क्योंकि संत बांटने के लिए आते।
बारिश तो होती है, हम अपना गड़ा ने मुद्दे मार के बैठे हैं, क्या मिलेगा फिर? कुछ नहीं। इसलिए सदगुरु की प्यारी सत्संग जी, संत जीव कल्याण के लिए आते हैं। जितना बन पाए बंदगी करो, सिमरन करो, और ये एक पर्व के रूप में आप मनाएंगे तो आप सबका भला होगा। और नगरी के लिए ही नहीं बल्कि मानव जाति के लिए, हर प्राणी हित के लिए, इस सारा एरिया के लिए बहुत लाभदायक होगा। संत की वाणी इतनी ऊंची होती है और हमने प्रैक्टिकल जितने अनुभव देखे हैं और प्रैक्टिकल देखे हुई बातें करता हूं मैं, बिन देखी बात कभी नहीं करता। आप हजारों लोग ऐसे हैं जिनको गुरुदेव ने बड़ी बड़ी पीड़ाओं से मुक्त किया है। इसलिए नित्य वाणी के प्रति प्यार और सम्मान, जैसे सिख साहिबान जब गुरुवाणी आती है लंबे पड़ जाते हैं, आपे सेवा में लग जाते हैं, आपे सेवा में बिछाने लग जाते हैं सबके में, ये मैंने करना, ये मैंने करना। उनका प्रेम अथाह है। 300 साल में गुरु के प्रताप से उन लोगों ने कितनी ऊंची पहचान बनाई, सोच भी नहीं सकते। विदेशों तक पहचान बनाई केवल गुरु के प्रताप से। उन्होंने इतनी बड़ी पहचान बनाई है 300 साल में। आपके परिवार का एक व्यक्ति अनंत पीढ़ियों से आप होंगे, आपने तो एक राज्य में भी पहचान नहीं की, एक जिला में भी पहचान नहीं हुई। क्यों? क्योंकि वाणी में ताकत होती है। हम वाणी से विमुख हो गए और चक्करों में पड़े रहते हैं पूरा जीवन, और एक दिन चक्कर काटते काटते हम चक्कर में चले जाते हैं, चक्कर पूरा नहीं होता। चक्कर के चक्कर में ये चक्कर भी खत्म हमें ही ले जाता है, और लेकिन समझ में नहीं आता। नजर दौड़ा के देखो, बड़े बड़े राजा महाराजा चले गए हैं। महाराज जाना अटल सत्य है, नाम की कमाई करने वाला जीव बचता है और मुक्त होता है। दे धरे का भाई सब ने दंड मिलता है, पर नाम की कमाई करने वाला हंस के मुक्त हो जाता है और माफ करने वाला भी बड़ा होता है। इसलिए ज्यादा न कहते हुए नित्य सत्संग करो। धनभाग गुरुदेव की वाणी का आज पाठ हुआ।